आज मैं आपके सामने हिस्ट्री का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ और आप लोगों को पता हुआ कि बहुत जल्द वेकंसी आने वाला है और इसी को दिश्टिकोन में रखते हुए मैं एक कम्प्लीट कोर्स मैंने लॉंच किया है अगर आप लोग इंट्रेस कर सकते हैं 7977012627 और यह कम्प्लीट कोर्स का अगर डिटेल आपको चाहिए कि क्या है उसके प्रोसीजर मैंने क्या डिटेल्स मैंने प्लान किया स्ट्रेटिजी कोर्स स्ट्रक्शर अलेडी अप्लोडेड है यूट्यूब पे आप देख सकते हैं स्केम लर्निक चैनल के अ हम जोना है बहुत सार औ लोगों का को टाकी आपके लाइब क्लास में और आपको क्लास में एक क्ल रहा हूं कनुक्रक्शनमारेत意 नाइन पीम में कल के class में फ्री है completely free जतने भी लोगों नहीं नहीं लोग जो मुझे follow करना शुरू किये हैं या जिन्हें अपन उनको हमारे उपर faith नहीं है समझ नहीं पा रहा है तो just be online at 9 p.m. and join my class that is completely free for everyone and a particular topic will be discuss over there okay so just join that and enjoy the live class first thing second thing कि हो सकता है कि कल के class से आप satisfied ना हूँ या इसा लगता है कि एक class से नहीं पता चलेगा तो आप देखेगा कि KM Learning के channel में एक playlist बनाया गया है जिसमें geography का अलग है history का अलग है पॉलिटी का अलग है मेरा teaching style या learning style या talking talking sense क्या होता है और मैं कितना sensible हूँ कि मैं कितना relevant point discuss करता हूँ that you will come to know come to know okay so guys आज जो मैं आपके साथ share कर रहा हूँ वो है Indian history, Canadian history के महा जनपत के बारे में आपने महा जनपत के बारे में काफी परह होगा जब महा जनपत की बात आती है तो बुद्धिजम की ये बात आती है राइड क्योंकि बुद्ध के book से ही कहीं हमें reference मिलता है कि 16 महा जनपत हुआ करता है तो BPSC में जब question पूछा जाता है तो आपको ये पूछा रहा सकता है कि महा जनपत क्या है महाजनपत कितने थे महाजनपत के सोला जो है वो कौन से बुक से रेफ्रेंश मिलता है महाजनपत में कितने महाजनपत बिहार से विलाओं करते हैं तो इस तरह के questions जो पूछे जाएंगे वही चीज आपको यहाँ पे cover कर रहा हूं में ताकि आप महाजनपत के बारे में properly understand कर लेएं तो दीकि जनपत पहले से हमारे ancient period से ही जनपत सब्द आया करता था हमारा जो basic literature होता था उसमें भी हम लोग जनपत सब्द का इस्तमाल होते हुए देखें करेक्ट लेकिन जब 6th century BC की बात आई जब पानिने बारह जनपत की बात की तब समझ में आया कि अच्छा यह जनपत जो है चुकि पानिनी ब्याकराना चार्ज थे और अस्टा धियाए उनकी book थी आपको पता ही होगा सो पानिनी जस्ट मेंसें अबार 22 जनपत्स दियूनि देख सेंचूरी वी सी राइट और उसमें से उन्होंने कुछ जनपत के बारे में विशेश तर बताया जैसे कि मगद है कोसल है बत्स है इनके बारहों में एक प्रॉपर रेफ्रेंस कह सकते हैं या इयोलोजी कह सकते है या बराई कह सकते हैं जो भी आप कह सकते हैं उस खास मगद कोसल बत्स के बारे में उन्होंने एक अच्छा परिचे दिया अब यह भी कोशन हो सकता है कि क्यों दिया गया क्यूंकि मगद के राजाओं के साथ में पानिनी रहा करते थे कोट पोईट के तरह कोट व्याकरान चार्ज के कोट स्कॉलर के तरह रहा करते थे तो नेचरल लिग उनके बारे में काफी जानकारी होगी तो इस पेसिफिक इनफॉर्मेशन या उनके दिटेल्स बताएं उसके बाद अलग-अलग बुद्धिजम उस बक्त भी चल रहा था जैनिजम भी चल रहा था सो बुद् इसका जो महाजनपद का जो प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिलता है बुद्ध के अंगुतर निकाय के बारे में आपने सुना होगा अब कभी-कभी एक कोशन पूछा जाता है अंगुतर निकाय जो है वो कौन से धहम का यह रिलिजियस बूक है तो अंगुतर निकाय इस अफ बुद्धिजम और यह महाजनपद के बारे में प्रॉपर डिटेर्श बता था जिसमें हम लोग जानते हैं कि सोला महाजनपद हुआ करता था अब अंगुतर निकाय के बारे में जो महाजनपद का इंफॉर्मेशन मिलता वह यह देखिए कि ज्यादा तर जो लोकेशन था वह बिंदियन माउंटेन के नौर्थ में लोकेटर था अब आपके माइन में आएगा कि भाई नौर्थ बिंदियन माउंटेन कहां है और कहां से शुरू होता है नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर टू बिहार बिहार के नौर्थ वेस्ट फ्रंटियर से शुरू होता है तो चलि क्योंकि मेरा जो कॉंसेप्ट है वह मैं उस चीज को हमेसा ध्यान देता हूं कि कॉंसेप्ट क्लारिटी जो है वह जरूरी है अगर वह नहीं है तो आप कितना हूं रट लिजे क्या फर्क परने वाला है हो सकता है कि आप पीटी निकाल लें है ना लेकिन मेंस की बात आएगी तब कहा जाएंगे तो इसलिए बहतर है कि हम प्रॉपर वे में यह दिखिए यह आपको पता चल गया होगा कि यह इंडिया का मैप है यह बिंद्यन जो है बिंद्यन मौंटेन कहां पर लोकेटेड है आपको मैं हाइलाइट करके बता जाता हूं तो आपको समझ में आ जाए में आपको दिखए होगा this is दो बिंद्यन मांटेन और यह जो है लोकेटेड है मध्य पर देश क्ताउधन माहरास्टा और मध्य पर देश के बीच में ऑर यह वाला जो मैप है आपको पता ही होगा यह इंडिया वाला मैप है तो इंडिया के नौर्थ वेर्स प्रंटियर य और यहां तक सारे महाजनपत किसी नंकिसी रूप में, यह वाला पूरा bylt ऐसा था जो महाजनपत के लिए famous था। अब यहां पर दिखें UNG, modern, मुंगेर और भागलपूर का नाम आपने सुना होगा। ४र भागलपूर का नाम सुना होगा, So, it is handled to submit to Magad, इसका मतलब क्या हुआ कि अंग जो था भागलपूर के इस बेल्ट में था अब मैं आप थोड़ा सा मैप बना देता हूँ बिहार का यह बिहार का मैप है और आपको पता होगा यह भागलपूर है यह भागलपूर एडिया में अंग लोकेटेड था मगद जो था वो कहां था पाटली पुत्रा के पास और बज्जी जो था बैसाली के पास पाटली पुत्रा कर नौर्थ में तो यह अंग हो गया और यह मगद हो गया और यह बज्जी हो गया करेक्ट तो यह मगज जो है मौडरन पटना और गया वला एडिया है कैपिटल गृवराज गृवरज और राज गृवरज हुआ करता था मगज डैनेस्टी का पहला जो कैपिटल था वो गृवरज ही था जिसको फिर राजगी के नाम से भी जानने लगे और अंग का चंप आजन पत वह यहां पर लोकेटेट था बिहार में तीन है अंग मगद और बज्जी जो बैसाली बला है राइट बैसाली के पास तो अल थ्री लिच्वी जिसको भी लिच्वी भी बोलते हैं आल थ्री वेर इन द बिहार द टाइम और बाकी कोशी है वत्स है अबंती है असमक सबसे नौर्थ में लोकेटेड कमबोज सबसे एसट में अंग अंग करेक्ट तो यह आपको क्लिए रोगया है तो चलिए अब हम लोग एक एक करके देखी रहे हैं कि अंग उतर निगाएक अनसार जो बताया कि अंग है मगध है अब आते हैं दूसरा क्या उनसा है भाई तो तीसरा है बज्जी बज्जी ये आठ रिपब्लिकन क्लेन के द्वारा बनाये गया ये जनपद महा जनपद लिच्वी का नाम सुना है ना लिच्वी जो था इस आठ के लेन में से एक जनपद था जिसका कैपिटल बैसाली था आज के डेट में अगर आप देखेंगे तो बैसाली के समय जो कैपिटल हुआ करता था बैसाली में उसके साक्ष कुछ मिलते हैं मौडरन बसरा में मतब ब पैसाली के बसराज जगह पर देखने को मिलते हुआ और बज्जी कहां पर है बज्जी यहवाला बज्जी है तो बज्जी को ध्यान रखिएगा बज्जी मतला भज्जी द्रविजन को बोलते ना भज्जी बज्जी का जो कैपिटल था वो बसरा वैसाली के पास फिर नेक्स्ट में आते हैं कासी यह आपका बड़ाना बनारस और बी एच यू इनवर्सिटी भी वहीं पर है कासी का नाम आपने सुना ही होगा सो बनारस के लिए आसपास के एरिया को कोसल कासी कहते थे और इसका जो कैपिटल हुआ कर सरस्थी तो कोसल का कैपिटल कहता सरस्थी तो ध्यान से सुनिएगा फिर कुरू आते हैं कुरू जो है अडियाना और दिली के पास का लोकेशन है यमना के बेस्ट में लोकेटेट है यह आपको पता ही है यमना ने दी और इसका कैपिटल जो है इंदपरस्त में है तो आप के द्रयान रखिएगा कि कुरू और कोसल में काफी अंतर कुरू जो है पंचाल के वेस्ट में दिली के वेस्ट में यह मुनामनदी के वेस्ट में जहां पे दिल्ली और हरियना के कुछ पार्ट कवर्ड होते हैं Next है गांधार गंधर महरेज आपने नाम सुना होगा लब महरेज को बोलता है गंधर महरेज गंधार इस वेस्टर कार्ट फाकिस्तान और इस्टर अफगानिस्तान इसका capital जो था टक्सिला और पुषकलाबती तक्सिला और पुषकलाबती दो capital था गंधार का उस वक्त गंधार को भी आप लोग एक देख सकते हैं कि गंधार दिखें ये वाला बेल्ट में है जो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बेल्ट पे लोकेटेड है है ना आब आता केपिटल जो है राइपूर माना जाते हो था है ना कंबोज का केपिटल कहा हुआ राइपूर और ये कहां पे था हजारा डिस्टी को पाकिस्तान फिर आते है पंचाल फ्रॉम दे वेस्टर्न यूपी तो दे बोर्डर अफ कोसल एंड क्यापिटल एज अहिच्छत्र वेस् यूपी से लेके कोसल के बोर्डर तक है लोकेटर है और कैपिटल एज एट अहिच्छत्र राइट तो द्यान रखिएगा अब आते हैं मल मल का नाम आपने सुना होगा बज्जी जो हम लोगों ने देखा वो बज्जी के नौर्थ में लोकेटर था और कुसी नारा का आपन सुना है सो मल ला नौर्थ रबज्जी स्टेट एंड इस्टेट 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 क्या बुलता है कि एक टर्म आ रहा था माहिन में ठीक है बस जो है यमिना लीवर के पास है और कैपिटल जो है कौसाम भी है इलहाबाद के पास अगर आप देखेंगा बस तो आपको सम अगर जो कभर होता था वह इलहाबाद और मिर्जापूर इलहाबाद तो कैपिटल था यह बट मिर्जापूर एडिया भी फ्रेमस है वाट्स के लिए चेदी नियर दमोडर्न बुंडेल खन बुंडेल खन आज के रेट में जिसको में जानते हैं हो आपे चेदी है और इसक और भारतपूर सो मत्स इस लोकेटेद इन राजस्थान अलबर जैपूर और भारतपूर यह देखिए मैप को बार बार लोकेट किजिए हिस्ट्री में भी तब भी आपको समझ में आएगा याद भी हो जाएगा आपको रटने की जरुवत नहीं परेगी बहुत लोग नोट्स रटना यह सब चीज़ है तो उसकी बतौलत आप पीटी नहीं निकाल सकते हैं और निकाल भी लिए कि आप लोगों ने तो मेंस का क्या होगा हम चलिए तो कंबोज हो गया कंबोज हजारा गंधार का दो राजधानी तक्षिला और पुस्कलाबती कंबोज का आज का पकिस्तान जो हजारा डिस्टी के वहां पर है और इसका कैपिटल राजपूर है पंचला प्रण वेस्टर बॉडर अब कोशल एन क्यापिटल एडच अचात्र पंचाल का प्रण का अचात्र और बोला जाता है कि विस्टर फिर्ट जो है कोशल के बॉडर पर लोकेटध है अमत्स देख लिया अबंती अबंती आज का उजयन अबंती जो है सेंट्रल मालबा में मद्र प्रदेश में है और इसका क्रिप्टल जो है उजयन में है और मही समती का नाम आपने शुना होगा सुना है नम मही समती वही मही समती जिसके आदार पे मूवी भी बना है के लिर होगा है नम सो अबंती इस अबंती अजयन वार अएडिया सेंट्रल मालबा में मद्र प्रदेश में उसी तरह असमक सौधन मोस्ट अब बिविन नर्मदा और गोदावरी रिवर्स वहरी नाइस लोकेशन एक तरफ नर्मदा को जाओ नदी पानी दूसरा तरफ गोदावरी रिवर्स इन दप्रांस्पोर्ट असमक सौधन मोस्ट एंर बिविन नर्मदा और गोदाव रिवर्स इन्द माहरास्ट्रा इसका जो केपिटल है वह पॉट अना है करें में ऑपके माहाजनापत के बारे में ता भार मैप पे भी लोकीट कर ली जएगा पे लिए किस का कौन सा का capital है तब आपको समझ में आ जाएगा कि live Class का क्या है और कैसे जो है एफक्टिव हो सकता है यह live class में ही हो सकता है तो कल 9 वजे रात में मेरे live class को जरूर जोई कि जाएगा ज़ौइन कीजिएगा और जौइन करने का सिर्फ चैनल को लाइक करना और दोस्तों के भी तुमें शेयर करना और हमारे live class जो कि चल रहा है और कोर्स लाउंस हो चुका है जोगरफी खतम होने वाला है तो अगर आप लोग enrollment करने के चुक है तो मेरे number पर जो मैंने से contact कर सकते हैं, WhatsApp के तरू या call के तरू, so that is all for today, do not forget to subscribe and share my channel, thank you.